इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
भगवान तो तपस्वी हैं, तपस्वी तपस्या करके जगत को दिशा देने के लिए भगवान ने ये स्वरूप धारण किया, प्रकाशित किया। वही भगवान अंशों सहित केवल अपने द्वारा सारे व्यवहारों को संपादित करने के लिए कि किसी का आश्रय न हो। आप देखिए, श्री हनुमान जी कहाँ मिले? नहीं मिले, किष्किंधा में मिले जाकर पंपासर पर। लेकिन हनुमान जी, अरे दक्षिणे लक्ष्मणो यस्य वामे च जनकात्मजा पुरतो मारुतिर्यस्य तम वंदे रघुनंदनम। भगवान के श्री चरण में श्री हनुमान जी महाराज विराज गए। कल राघव जी पूछे कि पापा हनुमान जी चरण में विराज गए, अंगद जी क्यों नहीं बैठे? तब हमने कहा बेटा देख, अधिकार की चाहत होगी तो कर्तव्य समाप्त हो जाएगा। आप भी ध्यान रखिएगा। मेरे बेटे ने पूछा कि हनुमान जी और अंगद जी मित्र हैं तो एक तरफ हनुमान जी तो दूसरी तरफ अंगद जी को रहना चाहिए। मैंने कहा ऐसा संभव नहीं है। जब सुग्रीव महाराज को राज दिया जा रहा था तो प्रभु की आज्ञा से अंगद जी को युवराज पद पर बैठाया गया। जब युवराज पद पर उनका अभिषेक किया जा रहा था तब अंगद जी को सावधान होना चाहिए, नहीं नहीं मैं युवराज नहीं बनूंगा, मैं तो भगवान का सेवक हूं। क्यों? बाली ने तभी कहा था, यह तनय मम सम विनय बल कल्याण प्रद प्रभु लीजिए, यह तनय मम सम विनय बल कल्याण प्रद प्रभु ले, गही बाह सुर नर डाया पर दास अंगद कीजिए, कही बाह सुर नर डाया दास अंगद कीजिए। हाँ हाँ अंगद कीजिए। जब महाता महाराज बाली ने अंगद जी को दास स्वरूप में भगवान के श्री चरणों में भेंट कर दिया, तब युवराज नहीं बनना चाहिए। और जब युवराज बन गए तो अयोध्या वास की कल्पना दिमाग में नहीं होनी चाहिए। किसी ने प्रश्न किया है कि हम राम नाम लिखते हैं, अयोध्या नहीं जा पा रहे हैं, तो आगे क्या वो जानना चाहते ये नहीं लिखा है। नहीं जा पाते हैं, आपकी इच्छा। हमको तो दो ही दिन की छुट्टी मिलती है तो अयोध्या चले जाते हैं, हमको चैन नहीं पड़ता है। अवध प्रभाव जान तब प्राणी, जब उर बसहि राम धनु पानी।
पानी।
अयोध्या जी जाना चाहिए, अयोध्या जी जाना ही चाहिए। घर में कोई रहता है तब भी मेरी यही प्रार्थना है कि अयोध्या जी जाते आते रहना चाहिए, जा कर के समझना चाहिए, रहकर समझना चाहिए, जाते आते रहकर समझना चाहिए, स्मरण करके समझना चाहिए। तीर्थों की यात्रा करते रहनी चाहिए। तीर्थ यात्रा करने से भगवान में हमारा आपका मन बनता है। लेकिन देखिए, विवेक पूर्वक तीर्थ यात्रा करें, अविवेक पूर्वक नहीं। आज समाचार में एक और शोक संदेश आज मैंने पढ़ा, यही यशोदा नगर की घटना है कहीं की। कोई परिवार खाटू श्याम दर्शन करने गया था, फिर बालाजी दर्शन करने गए वो, और पिताजी को फ़ोन कर बताए हम साढ़े ग्यारह बजे निकल रहे हैं। तो पिताजी ने कहा कि बेटा सो जाओ, सवेरे निकलना। या तो फ़ोन नहीं करना चाहिए, या तो फ़ोन पर बता दिया पिताजी ने तो बात मान जाना चाहिए। नहीं माने, मार्ग में गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ, चार पांच लोग एक साथ चले गए। भगवान से प्रार्थना है, क्या कहें, बूढ़े पिताजी बेचारे पूरा परिवार संभाले, मिठाई की दुकान देखे। देखो, मैं दूसरे दिन की कथा में निवेदन किया था, भगवान को मानो चाहे न मानो, भगवान की जरूर मानो। बड़ा न मानो, बड़े की बात मानो। बड़ा कौन, आपसे बड़ा कौन है? अब अब इस अवस्था में पिताजी अस्सी साल के होंगे, क्या करेंगे बेचारे वो। आधा तो आदमी बच्चे न रहते तो ऐसे ही मर जाता है।
विवेक पूर्वक जो भी है, कथा ही है, विवेक पूर्वक सुनो, विवेक पूर्वक करो। गाड़ी घोड़ा चलते चलाते समय थोड़ा तो विवेक रखना चाहिए। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ, हमारे आपको भगवान सद्बुद्धि प्रदान करे, दिवंगत आत्मा को प्रभु चरणों में स्थान प्रदान करे। कोई भी कार्य ऐसा नहीं करे कि सब कुछ समाप्त हो जाए, कुछ रहे ही नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। सभी लोग हैं, सुन रहे हैं, आप सभी से मेरी प्रार्थना है। बच्चे बाइक लेके चलते हैं, ऐसा चलते हैं, इधर लपर उधर लपर इधर लपर, अरे राम राम, क्या है। सड़क पर गाड़ी चलाते हैं, थोड़ा तो विवेक रखना की शिक्षा देनी चाहिए। सबको बिठाना चाहिए। जैसे आताताई लोग बिठाकर परिवार को आताताई कैसे बनना है इसकी शिक्षा देते हैं, वैसे सज्जन को परिवार को बिठाकर सज्जनता का शिक्षण देना चाहिए। ऐसे रहना, ऐसे उठना, ऐसे बैठना, ऐसे करना। हुँ? कोई भी जीवन कोई माँ के अंक से थोड़ी पाता है। ये राम चरित्र है, चरित्र का शिक्षण। भगवान बड़े हुए, खेलने जाने लगे। इसके पहले उनका चूड़ाकरण हुआ, फिर जनेऊ हुआ, विद्याध्ययन में गए, पढ़ने गए। ये पांच संस्कार। प्रातःकाल उठ के रघुनाथा, मातो पिता गुरु नावहि माँ, अनुज सखा भोजन कर, मातो पिता वेद पुराण सुनई मन लाए। आप
जन समुझाई आर्य सुमान्य करहि पुर काजा, देखी चरित हर सही मन राजा।
गुरु गृह गए पढ़न रघुराई,
गुरु गृह गए पढ़न रघुराई।
अल्प काल विद्या सब आए, अल्प काल विद्या
काल आई,
अल्प काल विद्या सब।
आई।
यह संस्कार है, बाल संस्कार। क्या बच्चे प्रातःकाल जगें, श्रेष्ठ को वंदन करें, धरती माता को कर दर्शनोपरांत प्रणाम करें, चरण रखें धरा पर। प्रातः भगवान के श्री मंदिर को वंदन करें, प्रणाम करें। प्रातः विधि से निवृत्त होकर थोड़ा अध्ययन करें, श्रेष्ठ कुछ सुनाए सुने, एक दूसरे को प्रेम करें, कर्तव्य का बोध समझें, क्या करना है, किस लिए करना है। थोड़ा भगवत स्मरण करें, थोड़ा कुछ अध्ययन करें, सदग्रंथ पढ़ें, हैं सहज ही तो ये भगवान करते हैं, क्योंकि चक्रवर्ती महाराज ने ऐसी व्यवस्था बना रखी है। वेद पुराण सुनहि मन लाई, आप कहीं
अनुजन
अनुजन समुझाई, आयस मांग करहि पुर काजा। बच्चों में आज्ञा मांगने की, आज्ञा पालन करने की प्रवृत्ति होनी चाहिए। यह अभ्यास में हो कि हम पूछ पूछ व्यवहार करेंगे। सूचना आज्ञा नहीं है। करें कि न करें यह मांगना, ये आज्ञा मांगना है। अभी करके आता हूं, ये सूचना देना है, बड़ा अंतर है। भगवान करें कि न करें, आयस मांग करें पुर काजा, बड़ा सूक्ष्म अंतर है।
काजा
इसे देख चरित हर्षई मन राजा महाराज गदगद होते।
राजा।
आज्ञाकारिता ये जीवन है, आज्ञा पालकता जीवन है। बड़ा सहज है, सुंदर है, प्रसन्नता उपस्थित रहती है। जो चाहे करेंगे, ये आज्ञा मांगना नहीं है।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।